हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने ही चैनल टॉक्स फॉर यू में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं कि आरयू के जितने भी कॉलेजेस हैं जिनमें सेशन 2022 से 25 और 22 से 26 वाले मीन्स की वोकेशनल और रेगुलर कोर्सेज के सेमेस्टर थर्ड के स्टूडेंट्स जिनका एग्ज़ाम अभी तक नहीं हुआ है तो कब होगा। लेकिन इस टॉपिक में बात करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं आप सभी के लिए इतना मेहनत कर रहा हूँ तो एटलीस्ट आप थोड़ा सा सपोर्ट दिखा सकते हैं ताकि फ्यूचर में कभी आप किसी प्रॉब्लम में फंसे तो मैं वहां पे आपको मिलूं। इसके अलावा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram ग्रुप का लिंक दिया गया है, उसको भी ज्वाइन कर लेना, क्योंकि दोनों ही आपके लिए फ्यूचर में काफ़ी हेल्पफुल होगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं कि आपका जो एंड सेमेस्टर का एग्ज़ाम नहीं हुआ है अभी तक तो कब होगा। तो दोस्तों जो आपका एग्ज़ाम अभी होना है और नहीं हुआ है, अगर बात किया जाए आरयू के कैलेंडर के हिसाब से कि कब एग्ज़ाम होना था, तो आप देख पाएंगे वहाँ पे आरयू के कैलेंडर में कि मई के महीने में जो है आपका एग्ज़ाम होना चाहिए था थर्ड सेमेस्टर का, लेकिन अभी तक इतना समय बीत जाने के बाद लगभग जो है देखा जाए तो चार से पाँच महीने आपका बीत चुका है, अभी तक आपका जो है End Semester Exam नहीं हुआ है। वैसे देखा जाए तो आपका जब से एडमिशन हुआ था तभी से किसी न किसी कारण से थोड़ा डिले होते आया है और अभी जो है ये डिले कितना हो चुका है, चार से पाँच महीने का। फिर भी अभी तक आपका एग्ज़ाम हो जाना चाहिए था, लेकिन अभी तक नहीं हुआ है। तो अभी हम ये बात करने वाले हैं कि आपका एग्ज़ाम अब कब हो सकता है। लेकिन इसका आंसर जानने से पहले मैं यहाँ पे कुछ ऐसे रीज़न बताना चाहूँगा जिसके कारण हो सकता है अभी तक एग्ज़ाम नहीं हुआ हो। ठीक है, पहला तो ये हो सकता है कि ranchi University के अंडर कई सारे कॉलेजेस आते हैं जिनका एग्ज़ाम कंडक्ट कराना और कई सारे इवेंट्स प्रोग्राम कंडक्ट कराना सारा जिम्मेदारी जो है ranchi University का होता है और कहीं ना कहीं एडमिनिस्ट्रेशन इसके जिम्मेदार है कि सही से कंडक्ट नहीं करा पाते हैं। और सेकेंड रीज़न मुझे ये लगता है कि जब आपका एडमिशन हुआ उससे एक से दो साल पहले आपने देखा कि कोविड पैंडमिक आया हुआ था, ठीक है, जिसके कारण कई सारे एग्ज़ाम्स अटक गए और फिर जाके कुछ डिले होने लगे और वही डिले होते होते अभी तक आप देख सकते हैं कि कितना डिले होने लगा है। लेकिन ये कोई बड़ा रीज़न नहीं है जिसके चलते इतना डिले होना चाहिए था। फिर भी जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपका एग्ज़ाम्स जो है मई के महीने में होना चाहिए था, लेकिन अभी आप देख सकते हैं कि करीब चार से पाँच महीने बीत चुके हैं, अक्टूबर आ चुका है, अभी तक आपका एग्ज़ाम्स नहीं हुआ है। हालांकि देखा जाए तो कई सारे ऐसे कॉलेजेस हैं जिनमें री एडमिशन होना स्टार्ट हो चुका है, लेकिन जब तक आरयू की तरफ से कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आता है तब तक ये नहीं कहा जा सकता है कि आपका जो है End Semester Exam कब होगा। फिर भी मैं यहाँ पे इस वीडियो में ये बताने की कोशिश करूँगा कि आपका जो है End Semester Exam कब हो सकता है। देखिए अक्टूबर आ चुका है तो अक्टूबर के सेकेंड वीक में ही दशहरा पूजा है, तो मुझे लगता है कि दशहरा पूजा के बीत जाने के तुरंत बाद ही आपको यूनिवर्सिटी की तरफ से नोटिस देखने को मिल सकता है क्योंकि ऑलरेडी इतना लेट हो चुका है और यूनिवर्सिटी ज़रूर चाहेगा कि जल्दी से जल्दी एग्ज़ाम ले ले, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो सेमेस्टर वन के है उनका रिजल्ट भी आ चुका है, तो इसलिए अभी यूनिवर्सिटी के पास अच्छा मौका है कि वो एग्ज़ाम ले सकता है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि उम्मीद है कि दशहरा के पूजा के बाद तुरंत ऐसा नोटिस देखने को मिल सकता है और फिर एक दो सप्ताह आपका लगता है यहाँ पे एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप करने का, ठीक है, इतना समय यूनिवर्सिटी देता ही है। तो फिर उसके एक सप्ताह के बाद जो है एडमिट कार्ड भी आ जाता है और आपका एग्जाम्स भी स्टार्ट हो जाता है। तो मुझे लगता है कि अक्टूबर के लास्ट वीक या फिर नवंबर का फर्स्ट वीक में जो है आपका एग्जाम्स होने का पूरा का पूरा यहाँ पे संभावना है। तो इसलिए अभी इतना मौका मिल रहा है, तो आपके पास काफ़ी सारा टाइम है। जो भी आपका सिलेबस है सबको अच्छे से कवर कीजिए, सबको रिविज़न कीजिए, ताकि एग्जाम्स में आप अच्छे मार्क्स से पास हों। क्योंकि ऐसा होता है कि कई सारे के फिर बैक लग जाते हैं, ईयर बैक भी लग जाते हैं। तो इसलिए अभी आपके पास काफ़ी सारा टाइम है, आप अच्छे से सभी चीज़ों को कवर कीजिए और यहाँ पे जो भी सिलेबस है उसको अच्छे से रिविज़न कीजिए, ठीक है। बाकी जो मैंने आपको संभावित डेट बताया है उसके हिसाब से अपना तैयारी भी रखिए। इसके अलावा जैसा कि मैंने आपको बताया कि ranchi University की तरफ से कोई भी अपडेट्स या फिर नोटिस अभी तक नहीं आया है, तो जैसे ही आता है वैसे ही मैं आप सभी को इन्फॉर्म कर दूंगा। आप सभी को बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। इसके अलावा कुछ भी डाउट्स हो, कुछ भी क्वेरीज हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके पूछ लेना। अदरवाइज डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही इंस्टा आईडी मेरा दिया हुआ है, वहां पर भी आकर के पूछ सकते हो। जो भी आपका प्रॉब्लम होगा कोशिश करूंगा मैं उसको सॉल्व करने का। बाकी आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।